हे गाईज आई वेलकम यूल टो मैई चैनल SSE Smart Classes तो आगे हम कंप्यूटर के MCQ कर लेते हैं काफ़ इंपोर्टन्ट MCQ मैं करवा रहा हूँ एक्जाम में आप देख लेना अगर आप इतना भी पढ़के जाते हैं तो आप एक्जाम में लगबग सारे कोश्चन जो हैं वो कर पाएंगे क्योंकि मैं इसमें हर टाइप के कोश्चन करवा रहा हूँ और अगर आपको ये PDF चाहिए इसमें आपके सारे के सारे TCS के पराने कोश्चन है विद थियोरी और थियोरी के साथ MCQ है आपको इसमें मिल जाएंगे बहुत बेस्ट बुक है ये प्लेलिस्ट में जाकर के देख लेना बाकी के लेक्टर देखे आगे इन कंप्यूटर टर्मिनलोजी वट इस दे फुल फॉल फॉम ऑफ रैम सो रैम की जो फुल फॉम है इस रेंडम एक्सेस्ट मेमरी ए आई एक्स इस ऑपरेटिंग सिस्टम फिच कंपनी इसका अंसर होगा लेंग्वेश को बोल किसने इन्वेंट की थी तो ग्रेस मुर्य हो पर सेकिंड जनरेशन कंप्यूटर है यह बहुत इंपोर्टेंट क्वेश्टन है जो आज की वीडियो में आपको करवा रहा हूं डिरेक्टली इग्जाम में आने वाले क्वेश्टन है नेक्स तेखेगा डैट डैश चिस्मालेस स्मालेस इटा इन अंप्यूटर बिट ठीक है बिट होता है आपका स्मोलेस्ट बिकोज एट बिट मिलके एक बाइट बनाते हैं फिर आगे यह पैटरन चलता है दस-चोबिस बाइट एक किलो बाइट ठीक है इस तरीके से in computing dash is a network security system that monitors and controls incoming and outgoing network traffic based on the predetermined security rules तो firewall हो गया www को किस ने invent किया था तो यह आपका 1989 में develop किया था team burnsley which of the following is not an antivirus software so Linux Linux एक operating system है what is the full form of FDD is fluffy disk drive shortcut की आपका use करना है page preview के लिए the control plus F2 और print के लिए control plus P who designed the first analog computer in India यह भी important है इसका अंसर होगा samindra kumar mitra nibble क्या होता है so nibble होता है आपका half byte because half byte मतलब 4 bit python is a high level language Linux is a operating system a hard disk is an example of which type of data storage device so यह आपका secondary storage 1 kb में कितने bit होते हैं तो answer होगा आपका देखे 1 kb 10-24 byte ठीक है 10-24 byte को आगे आपको आपको बिट्स में convert करना है 8 एक byte आपका 8 के कोल होता है तो 8 से गुना कर देना the copy command saves to clipboard वेक्यूम टूबिजन इस इन्वेंशन ओफ फर्स जनरेशन फर्स जनरेशन की इन्वेंशन है इसके time period कौन सा इसमें primary और secondary storage है और इसके example computer size were very large in first generation room के size इसके होते थे dash is responsible for overall control and coordination of the instruction execution control unit which of the following is the faster type of computer super computer तो आपको वर्ल्ड का और इंडिया का जो फास्ट सूपर कंप्यूटर फास्टेस उसको करना है फाइंड आउट टेक्नोलजी ओफ थर्ड जन्रेशन आइसीज विच ओधा फॉलोइंग स्टेटमेंट्मेंट्स हार इंकरेक्ट देखे बी सी सी की जो फूल फॉर्म है वह ब्लाइंड कार्बन कोपी ही होती है बदिन मैं कोया है मैंतो फॉलीटें एरियन नेट्वरी ellis एकस्पैंड विधिन एंडिरीच ओफर कंप्ट यह आपका जो है वह अ मोट्स इन कंप्यूटर सेंटल प्रोसेसिंग उनिट इस दा एड्मिनिस्टिटिव पार्ट ऑफ कंप्यूटर ओलार क्रेक्ट आगे एक और है कौन सी स्टेट्मेंट इसमें करेक्ट है सो आपका देखिए मोडम की फुल फॉम मोडिलेटर दी मोडिलेटर होती है तो यह आपका गलत है आल्दा इन्पुट एंड आउट्पुट डिवाइस जो है वो सॉफ्ट्वेर है तो गलत है यह आपके हार्डवेर होते हैं करेक्ट पूचा है तो MS Word का फाइल एक्स्टेंशन आपका .doc ही होता ह है सो अंसर होगा थर्ड पैसकल का फाइल एक्टेंशन होता है आपका पी जी नूट पी एस सी एम पीजी में पीकी फुल फॉर्म आपकी क्या है मूविंग पिक्शर एक्सपर्ट गृूप सो एक्स पीका होगे पिक्टर अगर पिक्टर भी आये तो गलत होगा फिक्टर होगा using which of the following can be exchange of the text messages and computer files over smaller or the larger area can be done easily the transfer may either be done in a local network or wide area network so answer होगा electronic mail तो आपको बताना है अगर आप इसको 16 का सब्सक्रेट में लिखना है तो 3457 को कैसे लिखो गए बहुतर F ठीक है यह आपका 16 का होगा कि 16 के कोड में आपको कैसे इसको लिखना है देखो इसको solution मैं डिरेक्ट आपको ऐसे बता रहा हूं सबसे पहले जो आपको नंबर दिया हुआ बेस आपको दिया हुआ है इसको आपको decimal में कनवर्ट करना है यह आप स्क्रीन के सामने देख रहे हो जो लास्ट वाला है 7 जो लास्ट वाला नंबर है इसको इस तरीके से मल्टिप्लाई आप करते जाएगा यहां पर यहां पर जैसे 7 है तो 7 गुना 8 की पावर 0 फिर 5 लेना 8 की पावर 1 फिर 4 इंटो 8 की पावर 2 and so on तो इस तरीके से आपको करना है यह नेक्स्ट है अब आपको आगे इसको hexadecimal में convert करना है hexadecimal में convert करने के लिए जो 1839 आया इसको 16 से भाग करिए 114 आया मतलब इस तरीके से मैं आपको बता देता हूं ठीक है जो आपका 1839 आया इसको इस तरीके से करिए 16 यहां पर आप जब करोगे तो आपके पास आएगा से वेन ठीक है तो यहां पर इस तरीके से लिखना होता है तो 72 और एफ 15 को लिखते हैं हम एफ से डिनोट करते हैं ठीक है आगे देखेगा 34 इन ओएस आई मोडल डेट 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 लिंक लेर इस डिवाइड़ इंटू मैक लेर एंड लेल सी लेर उसके बाद 35 देखिए यह कौन सी क्लास है देखिए मेरी जो इंटरनेट प्रोटोकोल वाली क्लास है जो जो क्या नाम जो टोपिक है उसमें सारा द जल जाएगा अभी के लिए देख लीजिए क्लास C का एक्जाम्पल है डैश इस सेट अफ प्रोग्राम्स लोकेटी डेटर नेटवर्क डेट प्रोटेक्ट रिसोर्स इस और प्राइवेट नेटवर्क फ्रूम अधर नेटवर्क्स से फायरवेल है बहुत पूचा जाता है है फायरवेल का कोशन तो याद रखना इंपूट आटपूट डिवाइस पर भी बहुत पूचा जाता है इनमें से कौन से इंपूट डिवाइस नहीं है OCR भी है ऑप्टिकल स्कैनर वोइस रिकोगिनेशन डिवाइस भी है सी ओ एम नहीं है इसके फूल फॉर्म क्या है से मोटा स्टोरेज डिवाइस सो अंसर होगा इसका स्टोरेज डिवाइस कौन सा नहीं है पिंटर को सटोरेज डिवाइस नहीं है कि नेक्स देखिए का 40 लास्ट कॉस्चन डेस्ट टेक्नोलोजी इस यूज़ बैंक्स फोर फास्टर प्रोसेसिंग ओफ लार्ज वॉलियम चेक यह हो गया आपका एम आई सी यार टेकनोलीजी यूज की जाती है बैंकों के तबारा ताकि वह इतने लाज वोलिम ओफ चैक है उनकी प्रोसेसिंग कर सकें यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यवा कर दो कर मुद एमदाने लगी आपको एमदाने।